Hello guys, welcome to my channel. तो आज हम इस वीडियो में बात करेंगे, अगर आपने भी प्रेगनेंसी टेस्ट किया, पहले Positive आया, उसके बाद अब आप टेस्ट कर रहे हो तो अब Negative आ रहा है, तो ऐसा क्यों होता है, क्या रीजंस होते हैं कि पहले Positive आता है फिर Negative आता है, तो आप बहुत ज़्यादा कंफ्यूज रहते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो अगर आपने पीरियड मिस होने से पहले प्रेगनेंसी टेस्ट किया या पीरियड मिस होने के तुरंत बाद 1-2 दिन में प्रेगनेंसी टेस्ट किया, वो Positive आया, तो उसका एक रीज़न हो सकता है कि वो टेस्ट इनवैलिड हो। मतलब कई बार प्रेगनेंसी टेस्ट में भी कोई प्रॉब्लम हो सकती है, वो एक एचसीजी हार्मोन डिटेक्टर है, ठीक है, तो वो Positive की जगह Negative या Negative की जगह Positive दिखा सकता है। तो अगर आपको प्रेगनेंसी कंफर्म करनी है तो आपको कम से कम 2 से 3 टेस्ट करने हैं, या फिर आपको अपने गायनेकोलॉजिस्ट से स्कैन के थ्रू या सोनोग्राफी के थ्रू कंफर्म करना है, तो ही आपकी प्रेगनेंसी कंफर्म होगी। तो पहला रीज़न ये है कि वो टेस्ट इनवैलिड हो सकता है, उसमें ही कोई प्रॉब्लम हो सकती है। दूसरा रीज़न हो सकता है केमिकल प्रेगनेंसी, मतलब आपका एग फर्टिलाइज हो गया है, ठीक है, आपकी प्रेगनेंसी हो गई है, लेकिन पीरियड मिस होने से पहले ही वो मिसकैरेज हो गया, ठीक है। अब केमिकल प्रेगनेंसी बहुत बार हो जाती है, मतलब फर्टिलाइज एग यूट्रस के वॉल में स्टिक भी हो जाता है, लेकिन वो एग इतना केपेबल नहीं होता है कि वो आगे जा सके। तो आपके पीरियड मिस हो गए, उसके 1-2 दिन में फिर से पीरियड आ गए, मतलब वो केमिकल प्रेगनेंसी भी हो सकती है। तो ये दो थे रीज़न। अगर आपके मन में कोई और डाउट हो, क्वेश्चन हो, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर पूछ सकते हैं। Thank you guys, thanks for watching.